Hi guys, this is me Anand Jha और आज हम पढ़ने वाले हैं class 6 में हिस्ट्री का चैप्टर नंबर 2। अभी तक हम लोगों ने हिस्ट्री में चैप्टर नंबर 1 पढ़ा। तो अगेन मैं सारी डिटेल्स आपको बता देता हूं कि ये वीडियो किन स्टूडेंट्स के लिए, वो स्टूडेंट्स जो यूपीएससी के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं और बेसिक एनसीईआरटी से स्टार्ट कर रहे हैं। So prelims point of view से ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट क्वेश्चंस मैं आप लोगों को यहां से बताने वाला हूं। And next is six class student. Important क्या है कि मैंने वीडियो के अंदर आपको बता रखा है कि मैं चीजों को ऑलरेडी बुक के पॉइंट ऑफ व्यू से हाईलाइट कर देता हूं। आप भी ऐसे ही बुक में हाईलाइट कर दीजिए ताकि आपको चैप्टर रिवाइज करने में around and around five to ten minutes ही लगे, क्योंकि एक चैप्टर को रिवाइज करने के लिए इससे ज्यादा टाइम नहीं लगना चाहिए, ठीक है, क्योंकि हमारे पास ऑलरेडी बहुत ही ज्यादा सिलेबस होता है रिवाइज करने के लिए। ओके, सो लेट्स स्टार्ट। सबसे पहला है कि why were they on move. भाई वो मूव क्यों करते थे? मतलब सिंपल सा कहने का मतलब है, देखिए why were they on move का मतलब क्या है? Why were they on move का मतलब है कि वो क्यों चल रहे थे, भाई क्यों चल रहे थे, कोई क्यों जा चलता है, बेसिक समझो कि कोई क्यों चलता है। तो यहां पे मैंने बताया कि people who lived in subcontinent, यानी वो लोग जो उपमहाद्वीप में रहा करते थे as an early as 2 million years ago, ठीक है, लगभग लगभग 20 लाख साल पहले। मिलियंस का मतलब 10 लाख, 2 मिलियन मतलब 20 lakh. Today we describe them as hunter gatherers, उन्हें आज हम हंटर गैदर्स कहते हैं। हंटर गैदर्स क्यों नाम मिला, देखिए उसे भी मैंने यहां पे हाईलाइट कर दिया। The name comes from the way in which got their food, यानी ये नाम उन्हें इस तरीके से दिया गया कि भाई उन ये यहां पे which they got their food, यानी उनके फूड कलेक्ट करने के तरीके को जान करके हमने उन्हें हंटर गैदर्स नाम दिया। यानी उन्हें पता था कि हमारे लिए कौन सा फूड खाना नेसेसरी है, कौन सा फूड खाना नेसेसरी, नेसेसरी नहीं है, मतलब कौन सा फूड जहरीला है, कौन सा फूड जहरीला नहीं है। वो जानवरों को रखना जान गए थे, जानवरों का शिकार करना अच्छे से जानते थे, किस सीजन में कहाँ रहना है, कैसे रहना है ये जानते थे, हथियार बनाना जानते थे। ये सारे स्किल्स उनके पास थे, इसलिए हम उन्हें हंटर गैदर्स कहते थे। तो यहाँ पे देखिए पॉइंट्स क्या क्या है। None of things was easy to do, यानी आज के डेट में मैं आपको कहूं कि एक माउंटेन पे चढ़ना है, है ना, और आज से 20 लाख साल पहले माउंटेन पे चढ़ना है, दोनों में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। आज के टाइम में हम मौसम की जानकारी लेते हैं, हमारे पास उपकरण होते हैं तो हम चढ़ते हैं। पहले लोग ऐसे ही चढ़ते थे।
ठीक है, तो काम करना उस समय आसान नहीं था। दूसरा, there are several animals that run faster than us. बहुत सारे जानवर थे जो हमसे ज्यादा तेज दौड़ते थे, हमसे ज्यादा शक्तिशाली थे, हमारे पास उनका शिकार करने के लिए पर्याप्त हथियार नहीं थे। टू हंट एनिमल और catch fish and bird, people need to be alert. जानवरों का शिकार करने के लिए लोगों को अलर्ट रहना पड़ता था, तेज रहना पड़ता था और बहुत ही ज्यादा प्रेजेंस ऑफ माइंड की आवश्यकता थी। To collect plant produce you need to find out which plant part are edible and that can be eaten as many can be poisonous. यानी उस समय ये जानना कि कौन सा पौधा जहरीला है, कौन सा पौधा जहरीला नहीं है, कौन सा उस पौधे से निकलने वाला फ्रूट्स जहरीला है या नहीं जहरीला है, उन्हें जज करके खाना, ठीक है, आज के डेट में खाना और पहले 20 लाख साल पहले उस चीज को समझ के खाना, that is predictably hard. Okay, now the next topic is what, why hunter gatherers move from place to place. आखिर वो क्यों मूव करते थे, एक जगह से दूसरी जगह मूव करने का कारण ही क्या था? तो चलिए इसे भी जानते हैं कि वाई वो मूव क्यों करते थे। Why hunter gatherers move from place to place? If they stayed at one place for a long time, they would have eaten up all the available plant and animal resources. आज के डेट में हम एक ही जगह पे बैठ के बहुत सारे रिसोर्सेस इस्तेमाल कर सकते हैं, हम दूसरे स्टेट के रिसोर्सेस इस्तेमाल कर सकते हैं, वहां से मंगा सकते हैं। बट आज से बहुत साल पहले जब ये ऑनलाइन डिलीवरीज वगैरह नहीं थी, तब अगर हम एक ही जगह पे थे, आज के डेट में ही तो आया है जब डिजिटल क्रांति आई हमारे कंट्री में, तो हमारे लिए चीजें इजी हो गई। बट आज से मैं 10 लाख साल पहले, 15 लाख साल पहले, 20 लाख साल पहले बात करूं, तो आप अगर एक ही जगह पे हो तो वहां के सारे रिसोर्सेस आप नष्ट कर दोगे, एक टाइम बाद वो खत्म हो जाएगा। तो रिसोर्सेस खत्म हो जाते थे तो उन्हें मूव करना पड़ेगा। Therefore they would have to go elsewhere in search of food, इसलिए खाने की तलाश में उन्हें मूव करना पड़ता था। In search of grass, leaves and animals move from place to places. जानवरों और घास के लिए एक जगह से दूसरी जगह मूव करना पड़ता था। क्यों? क्योंकि जो जानवर घास खाते हैं, अगर एक जगह घास खत्म हो गया तो वो दूसरी जगह जाएंगे, और घास खाने वाले जानवरों का जो शिकार जानवर करते हैं वो भी उनका पीछा करते हुए जाएंगे, और जो आदमी इनका शिकार करते हैं उन्हें भी मूव करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि जो आदमी इनका शिकार कर रहा है उसे भी तो मूव करना पड़ेगा इनके साथ साथ इनका शिकार करने के लिए, तो इसलिए वो मूव करते थे। Plants and trees bear fruit in different season. अब जो बहुत सारे पौधे हैं और ट्रीज हैं, पेड़ हैं, वो अलग-अलग सीजन में फ्रूट्स देते हैं। तो भाई अब उन्हें एक सीजन से दूसरी सीजन का इंतजार करना पड़ेगा, बट वो भूखे थोड़ी रहेंगे एक सीजन, तो उन्हें दूसरी जगह जाना होगा जहां पे दूसरे किस्म के पौधे हैं जो उस सीजन में फ्रूट्स देते हैं। Okay, people, plants and animal need water to survive. इसके अलावा पौधे, जानवर और इंसान सभी को पानी की आवश्यकता है। तो जहां पानी ज्यादा होता था लोग वहां पे जाने को जाने की कोशिश करते थे। ओके, सो क्योंकि एक जगह पे है, सूखा पड़ गया, विंटर सीजन समर सीजन में पानी सूख जाता है, तो जहां पे तालाब झरने में पानी है लोग वहां जाके बस जाते थे, इसीलिए उन्हें मूव करना होता था। To meet their friend and relatives, अब क्या होता था, एक समूह है, दूसरा समूह मूव करके यहाँ रहने लग गया, इसी समूह का एक समूह मूव करके यहाँ रहने लग गया, फिर इसके समूह कहीं और रहने लगे, फिर इसके समूह कहीं और रहने लगे। अब ये सभी आपस में रिलेटिव्स हैं, तो इन्हें एक दूसरे से मिलने के लिए जाना पड़ता है भाई, तो रिलेटिव से मिलने के लिए भी वो मूव किया करते थे। ओके, तो ये सारे पॉइंट्स आप हाईलाइट कर सकते हो कि क्यों हंटर गैदर्स एक जगह से दूसरी जगह मूव करते थे। Now the next point, how do we know about this people? हम इन लोगों के बारे में कैसे जानते हैं? हम फर्स्ट चैप्टर में ही पढ़ चुके हैं कि इनका काम जो है वो आर्कियोलॉजिस्ट करता है, हमारे पास्ट के बारे में पता लगाना। कैसे पता लगाना? So here archaeologist have found some of things hunter gatherers made and used. मतलब, मतलब ये कि आर्कियोलॉजिस्ट को बहुत सारे ऐसे टूल्स मिले जो हंटर गैदर्स यूज किया करते थे। अब तुम कहोगे कि कैसे पता लगा लिया कि ये टूल्स हंटर गैदर्स ने यूज किया था? एग्जैक्टली जो टूल्स मिलते हैं उसकी कार्बन टेस्टिंग की जाती है। ओके, कार्बन टेस्टिंग आप पढ़ेंगे, बेसिकली उनके पास उन तरीके होते हैं ये पता लगाना कि ये टूल्स कितना पुराना है, तो वो पता लगाते हैं, अरे भाई ये तो भाई 15 लाख साल पहले है, तो 15 लाख साल पहले की बात है, मतलब हंटर गैदर्स यूज किया करते थे। It is likely that people made and used tools of stone, wood, bone, of which stone tools have survived best. मतलब वो टूल्स इस्तेमाल करते थे जानवरों का शिकार करने के लिए, छिलके हटाने के लिए, फ्रूट्स काटने के लिए, ठीक है, जानवरों की खाल हटाने के लिए यानी हाइड्स हटाने के लिए, इन सब के लिए इस्तेमाल करते थे। तो टूल्स बनाते किसके थे? स्टोन, बोन्स एंड वुड। अब इन वुड में वुड तो ज्यादा सर्वाइव नहीं करेगा, बोन्स भी ज्यादा सर्वाइव नहीं करेगा, बट स्टोन टूल जो है वो बहुत ही ज्यादा सर्वाइव करता है। Okay, now the next point कि भाई इन टूल्स का इस्तेमाल क्या होता था? इन टूल्स का इस्तेमाल वो मीट को कट करने के लिए, बोन्स को कट करने के लिए, छिलके हटाने के लिए, ट्रीज के, हाँ, जानवरों की खाल हटाने के लिए, फ्रूट्स काटने के लिए, और जिनमें से some of them use in making tools, और कुछ हथियार बनाने के लिए भी काम में आते थे। ठीक है, तो ये हो गया कि हम इनके बारे में कैसे जानते हैं। बेसिकली वो जो चीज यूज किया करते थे उसके बारे में आर्कियोलॉजिस्ट पढ़ते हैं और हमें बताते हैं। Choosing a place to live in, कहाँ रहते थे? सिंपल सी बात है, जहां पे रिसोर्सेस मौजूद होंगे वहां पे लोग रहेंगे। So many sites were located near source of water such as river and lakes. बहुत सारे सोर्सेज जहां पे, अ, अ, इंसान रहते हैं वो क्या है? वाटर, ठीक है, पानी की सबसे ज्यादा जरूरत है। तो वो साइट्स जहां पे पानी हो, such as river and lake, और वो जगह जहां पे आसानी से स्टोन्स उपलब्ध हो जिसका इस्तेमाल लोग टूल्स बनाने में किया, किया करते थे, ठीक है। सो जहां पे आसानी से स्टोन उपलब्ध हो जाता था, जहां पे पानी होता था, लोग वहां पे रहते थे। इनमें से क्या है कि place where stone tools found and where people made tools are known as factory sites. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से। फैक्ट्री साइट्स क्या होते हैं? वो जगह होते थे जहां पे लोग टूल्स बनाते थे, ठीक है, क्या बनाते थे? टूल्स बनाते थे, ठीक है, यानी वहां पे उन्हें स्टोन मिल जाता था, ठीक है, जो स्टोन टूल्स बनाने के काम आता था। तो फैक्ट्री साइट वो जगह है जहां पे वो स्टोन्स मिलते थे जिनका इस्तेमाल वो टूल्स बनाने में क्या करते थे, ठीक है। और जब वो वहां पे रह के टूल्स बनाते थे तो उन्हें बोला जाता था हैबिटेशन कम फैक्ट्री साइट। एक जगह जहां पे स्टोन है उस स्टोन का इस्तेमाल टूल्स बनाने में किया जाएगा, और जब वो उस जगह पे रहने लग गए तो उसे बोला जाने लग गया habitation cum factory site. Okay, factory site क्या है? वो जगह जहां पे ऐसे स्टोन उपलब्ध थे जिनका इस्तेमाल वो टूल्स बनाने में करते थे, और अगर वो वहीं पे रहने लग जाते थे उसी जगह पे तो उसे बोला, बोलते थे हैबिटेशन कम फैक्ट्री साइट्स। ओके, थोड़ा जुकाम है इसीलिए मैं थोड़ा, अ, बबल कर जाता हूँ, ठीक है, फंबल कर जाता हूँ। So people choose these natural caves. अब लोगों ने, अ, प्राकृतिक गुफाओं का भी इस्तेमाल किया। क्यों? क्योंकि वो उन्हें बरसात से बचाते थे, गर्मी से बचाते थे और हवा से बचाते थे, आंधी तूफान से, नॉट हवा, हवा तो जरूरत है, आंधी तूफान से बचाते थे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे है कि भाई मेकिंग ऑफ स्टोन टूल्स दो ही तरीके हैं, आपको इसके प्रोसेस के बारे में कोई नहीं पूछेगा। स्टोन टू स्टोन यानी एक स्टोन की मदद से दूसरा स्टोन, और एक है प्रेशर फ्लेक। इन दोनों तरीकों से वो क्या बनाते थे? स्टोन टूल्स बनाते थे, ठीक है। फाइंडिंग अबाउट फायर, क्या उन्हें आग के बारे में पता था? एग्जैक्टली बोला गया कर्नूल केव्स एक जगह है, मे बी शायद ये अभी पाकिस्तान में हो, आई हैव नो आइडिया, ठीक है। सो कर्नूल केव्स वो जगह है जहां पे सबसे पहले राख मिली। अब कहोगे भाई कैसे राख मिल गई, उस टाइम में आ, आग का इस्तेमाल किया होगा राख। तो एग्जैक्टली वो राख किसी चीज में लिपट गया होगा, किसी स्टोन में लिपट गया होगा, जमीन के अंदर दब गया होगा, और वो राख जो है वो उस जगह पे प्राप्त हुई, ठीक है। अब वो राख की टेस्टिंग की गई कि ये राख कितने साल पुरानी है, तो पता चला कि हाँ भाई ये 15 लाख साल पुरानी है, 20 लाख साल पुरानी है। तो इसका मतलब हमें ये पता चल गया कि हाँ उस टाइम के लोगों को फायर के बारे में पता था, आग के बारे में पता था, वो उसका यूज करना जानते थे, ठीक है। फिर है चेंजिंग एनवायरनमेंट। भाई क्या हुआ, 1200 साल पहले, लगभग 12000 साल पहले, नॉट 1200 साल पहले, ठीक है, 12000 साल पहले मेजर चेंज हुआ हमारे क्लाइमेट में, तो वार्म शिफ्टिंग हुई, मतलब गर्मी से हम थोड़ा ठंडे की तरफ शिफ्ट हुए, जिसके कारण घास उगे। घास उगे तो घास खाने वाले जानवर बढ़े, अगर घास खाने वाले जानवर बढ़े तो उनका शिकार करने वाले जानवर भी बढ़े, ठीक है। तो धीरे धीरे ये जानवर जो घास खाते थे, जो इनका, जो इनको फॉलो करते, जो इनको शिकार करते थे, इनके बारे में जो हमारे हंटर गैदर्स थे वो जानने लगे, इनको पहचानने लगे, भाई क्या खाते हैं, किस सीजन में रहते हैं, किस सीजन में ब्रीड करते हैं। इससे क्या हुआ कि वो उन्हें पालना सीख गए। सो धीरे धीरे those who hunted these animals now followed them, जो उन जानवरों का शिकार करते थे वो उनके हैबिट्स के बारे में जानने लगे, भाई उनकी क्या हैबिट है, क्या खाते हैं, कब ब्रीड करते हैं। तो इससे उन्हें क्या मदद मिली कि धीरे धीरे वो हर्डिंग और रियरिंग के बारे में जानने लगे, यानी सिंपल पशुपालन के बारे में सीख गए, ओके, फिशिंग के बारे में सीखा। This was also time when several grains bearing grasses, ये वो समय था 1200 साल बाद जब लोग ये जानने लगे कि गेहूं कैसे उगता है, चावल कैसे उगता है, जौ कैसे उगता है। बस इस पॉइंट में इतना ही लिखा हुआ है, ठीक है। वो उन सीड को कलेक्ट करते थे, जो खाने के योग्य होते थे उतना वो रख लेते थे, जो उगाने के योग्य होते थे उसे वो अलग रख लेते थे, ठीक है। अब ये नहीं है कि भाई ये सिर्फ औरत ही करती थी या जेंट्स ही करते थे या सिर्फ बच्चे ही करते थे, एवरीवन, पूरा फैमिली इसके बारे में जानकारी रखता था, ठीक है। तो now the names and dates, names and dates को जानने के लिए अब हम इस्तेमाल करेंगे अपने स्टोन एज का। तो यहाँ पे देखिए अभी हमारा क्या चल रहा है, 2021। तो देखिए 2021 को हटा दीजिए, अब ये कुछ इस पैटर्न में चलता है। अब मान लीजिए मैंने बात किया 2 मिलियन ईयर्स एगो, ठीक है, 20 लाख साल, 20 लाख साल उससे पहले क्या हुआ होगा, उससे, उससे पहले 12 लाख साल, ठीक है, ठीक है, तो 12,000, फिर 10,000 साल पहले, तो कुछ ये जो पीरियड है ये 2 million years ago to two twelve thousand years ago, sorry, तो ये वाला जो पीरियड है इसको बोलने लगे हम पैलियोलिथिक पीरियड। क्या बोलने लगे, पैलियोलिथिक पीरियड। और 12,000 साल से 10,000 साल, क्योंकि आप ऐसे मूव करोगे ना, 10,000, 11,000, 12,000, ठीक है, फिर 13, 14, 15, 16, कुछ ऐसे पैटर्न में जा रहा है। तो 2 मिलियन से लेके 12,000 साल, ये जो पीरियड ऑफ टाइम था इसे हम बोलने लग गए palaeolithic period of time, okay. इसके बाद ये 12,000 साल से ये 10,000 पीरियड ऑफ टाइम का जो समय था, ठीक है, बेसिकली इसको बोलने लगे हम मीसोलिथिक पीरियड, ठीक है। और जो नियोलिथिक पीरियड था ये 10,000 साल बाद स्टार्ट हुआ। क्या खूबी है, देखिए जो पैलियोलिथिक पीरियड है, यहाँ पे मैंने लिख दिया, बहुत इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से, याद रखिएगा। पैलियो का मतलब होता है ओल्ड, मतलब पुराना, और लिथोस का मतलब होता है स्टोन, यानी सबसे पुराना स्टोन, यानी सबसे पहला स्टोन, सबसे पहला पुराना स्टोन वो था हमारा पैलियोलिथिक स्टोन, इसीलिए हम उसे पैलियोलिथिक पीरियड बोलने लगे, ठीक है। ये कब से कब तक चला? 2 मिलियन से 12,000 साल। इसके अलावा इस पीरियड के अंदर 99% ह्यूमन हिस्ट्री एग्जिस्ट करती है, यानी 99% ह्यूमन हिस्ट्री जो है वो इसी पीरियड ऑफ टाइम है, रेस्ट 1% बाकी की स्टोन एजेस में आते हैं, ठीक है। इसके अलावा मेसोलिथिक पीरियड जो 12,000 से 10,000 साल तक चला। मेसोलिथिक पीरियड के दौरान जो स्टोन टूल्स बनते थे वो बहुत ही छोटे बनते थे, इसीलिए हम उन्हें माइक्रोलिथ्स बोलते थे। क्या बोलते थे? माइक्रोलिथ्स। तो याद रखिएगा, ये भी पूछा जा सकता है प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से, आपके सिक्स क्लास में वे भी पूछा जा सकता है माइक्रोलिथ्स क्या होते हैं। तो जो मेसोलिथिक पीरियड के टाइम स्टोन्स टूल्स होते थे उन्हें हम माइक्रोलिथ्स कहते थे, वो साइज में बहुत छोटे होते थे। इनका इस्तेमाल हम सौ और सिकल्स बनाने में क्या करते थे, लाइक भाला बनाने में, भाले एंड में लगा दिया, तो छोटे टूल्स, टूल्स सॉरी, उनका इस्तेमाल हम क्या करते थे इस मेसोलिथिक पीरियड ऑफ टाइम में। फिर नियोलिथिक पीरियड स्टार्ट हुआ 10,000 साल, इसके बारे में हम आगे के चैप्टर्स में पढ़ेंगे, इनके बारे में भी हम अच्छे से पढ़ेंगे। ओके, सो अभी के लिए इतना है। जब आप यूपीएससी के लिए पढ़ेंगे तो इसमें और डिटेल में पढ़ेंगे, बट अभी आपके लिए ये है कि हमें थोड़ा आइडिया तो हो जाए यहाँ पैलियोलिथिक पीरियड ऑफ टाइम क्या था, मेसोलिथिक क्या था, नियोलिथिक क्या था, कब से कब तक चालू हुआ, that's all. Now the next topic is what rock painting and what they tell us. Rock painting क्या होता था? पहले क्या होता था, जो लोग जानवरों का शिकार क्या करते थे वो रॉक्स, रॉक के ऊपर यानी चट्टान पत्थर उनके ऊपर वो जानवर बना दिया करते थे, उनका कैसे शिकार करना ये पूरा चित्रण के थ्रू बताते थे। तो ये जगह है कुछ हमारे एमपी में, मध्य प्रदेश में, साउथर्न यूपी में, ठीक है। यहाँ पे जानवरों का शिकार कैसे करना है इसे बहुत स्किल के साथ, एक्यूरेसी के साथ स्टोन्स पे बनाया गया। बहुत सारे साइट्स है, आप घूमिए, इंडिया घूमिए, आपको पता चलेगा कि हमारे इंडिया की संस्कृति क्या है, बहुत मजा आता है ना। हु डिड व्हाट, किसने क्या किया, हम एग्जैक्टली ये नहीं बोल सकते हैं कि किसने क्या काम कर दिया, यानी ये काम क्या आदमी ही कर सकते थे ये स्पेसिफाइड नहीं, क्या ये काम वुमेन ही कर सकते स्पेसिफाइड नहीं है, क्या ये चाइल्ड ही कर सकते स्पेसिफाइड नहीं है। जरा पढ़ते हैं। वी डू नॉट गैस, हम गैस नहीं कर सकते, ठीक है, कि हाँ भाई ये, ये तो यही करेगा ही करेगा। वो मैन और women did what kind of work, यानी आदमी और औरत किस प्रकार का कार्य किया करते थे। We can guess some task are only done by man और सम वुमेन, कि भाई ये काम तो सिर्फ आदमी करेगा, ये काम सिर्फ वुमेन ही कर सकती है। कुछ स्पेसिफाइड काम होते हैं जो सिर्फ आदमी के द्वारा ही किए जा सकते हैं क्योंकि वो शक्ति शक्तिशाली है ज्यादा एज कंपेयर टू वुमेन। मैं ये नहीं कहता कि वुमेन कम शक्तिशाली है, but as compare to ratios ऐसा देखा जाता है। तो ऐसे हम गैस कर सकते हैं कि ये टास्क मैन की, मैन किए होंगे, ये टास्क वुमेन किए होंगे, ठीक है। बट हम ये नहीं बोल सकते हैं।
इस प्रकार का कार्य आदमी ही किया करते थे, इस प्रकार का कार्य औरत ही किया करती थी, ठीक है। नोट क्या है? नोट में सबसे इंपॉर्टेंट है कि ऑस्ट्रिच जो है सबसे were found in India, India में पाया गया था पेलोलिथिक पीरियड के टाइम में, याद रखिएगा। ऑस्ट्रिच सबसे पहले कब पाया गया था? पेलोलिथिक पीरियड ऑफ टाइम में। क्यों? क्योंकि इसके एगसेल्स मिले पाटने जो कि महाराष्ट्र में है। अब पता लगाया गया कि भाई ये पेलोलिथिक पीरियड टाइम ऑफ कैसा है, तो एगसेल्स जो मिले उसकी टेस्टिंग की गई, कितने साल पुराना है, तो पता लगा कि ये दो मिलियन से ट्वेल्व थाउजेंड ईयर्स एगो के बीच एग्जिस्ट करते थे, ठीक है, यानी इतने टाइम ऑफ पीरियड के बीच का है, ठीक है। तो इसका मतलब ये पैलेोलिथिक पीरियड ऑफ टाइम का है। जहां पे मिला वो जगह था पटना, महाराष्ट्र, ठीक है। हुसंगी क्या है? Hunsgi is the place where Palaeolithic sites were found. ये हुनसुगी एक जगह है जहां पे पैलेोलिथिक साइट्स प्राप्त किए गए थे, यानी हुसंगी एक जगह है जो पैलेोलिथिक पीरियड टाइम ऑफ का प्लेस है। मतलब यहाँ पे जो टूल्स वगैरह मिले होंगे उसकी टेस्टिंग की गई होगी, टेस्टिंग में पता चला होगा कि ये टू मिलियन से ट्वेल्व थाउजेंड ईयर्स एगो के बीच का है, यानी इतना पुराना है। और पुराना इसका मतलब इस टाइम में तो पैलेोलिथिक पीरियड ऑफ टाइम था, इसका मतलब ये जगह पैलेोलिथिक पीरियड ऑफ टाइम से एग्जिस्ट करता है, तो हुनसुगी वो जगह था, ठीक है। और इसके हैबिटेशन कम फैक्ट्री साइट भी कहा जाने लग गया क्योंकि वहां पे लोगों के रहने के सबूत मिले। उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा, पसंद में आया होगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए कैसा लगा। INSTAGRAM पे, telegram पे मुझे फॉलो करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए चैप्टर के साथ।